आज हम बनाएँगे बाजार से भी अच्छी आइसक्रीम घर में और झटपट बन करके तैयार हो जाएगी बिना किसी झंझट के। और जब आप इसे बना के खाएँगे ना तो आप भी बाजार की लाना भूल जाएँगे। बहुत ही टेस्टी और यम्मी बन करके बाजार से भी अच्छी तैयार होगी। और इसमें हम इस्तेमाल करेंगे बाजार में जो मार्केट में डलता है ना, इसमें CMC और GMS powder, उसका इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, आगे वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएँ, ऑल का प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। बाजार से भी अच्छी आइसक्रीम बनाने के तरीका देखते हैं कैसे बन के तैयार होती है। आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 500 दूध ले लिया है। दूध जरूरी नहीं है आप फुल क्रीम ही ले, मैंने टोंड वाला दूध लिया है और आधा लीटर दूध में मैंने तीन से चार चम्मच कटोरी में अलग से निकाल के रख लिया है। अब जो आधा लीटर दूध है ना, उसमें छः चम्मच हम नाप के डाल देंगे चीनी। अगर कप से नापेंगे तो ये एक चौथाई कप चीनी होगी। अब जो हमने साइड में दूध निकाला था ना एक्स्ट्रा, इसमें दो चम्मच हम लेबल करते हुए अरारोट डाल देंगे। अगर आपके पास इस तरह से मेजरमेंट वाला नहीं है तो आप ये जो नॉर्मल चम्मच होती है वो डेढ़ लीजिएगा, मतलब एक चम्मच के हिसाब से ये वाली नॉर्मल चम्मच दो लीजिएगा। साथ में हम CMC और GMS powder का इस्तेमाल करेंगे जो आपके बाजार से भी अच्छी आइसक्रीम बनाने में मदद करेगा। तो जो GMS होता है ना, वो जैसे आपकी मोम होती है ना, मोम जब पिघल पिघल के गिरती है उसका टेक्सचर कुछ उस टाइप में रहता है और CMS जो रहता है वो थोड़ा सा पाउडर उसमें रहता है फॉर्म में। तो GMS जो हम लेंगे वो एक चम्मच लेंगे और जो CMC लेंगे वो एक चौथाई टीस्पून लेंगे। सारी चीज़ों को हम डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो दूध है, दूध को हम एक बार बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के बाद जो हमारा मिश्रण बनाया हुआ है ना, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। आधा लीटर दूध खौलाते खौलाते मुझे याद आया कि मुझे इसमें और भी फ्लेवर के आइसक्रीम बनाने हैं दो से ज़्यादा, तो मैंने इसमें आधा लीटर दूध और ऐड कर दिया था। आप जितना भी आइसक्रीम बना रहे हैं ना फ्लेवर की, उसी हिसाब से क्वांटिटी को बढ़ा या घटा सकते हैं। अब दूध जब बॉयल आ रहा है तो धीरे धीरे जो हमने कटोरी में मिक्सचर अपना तैयार किया था उसे डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और साथ में मिक्स कर लेंगे। जब अच्छे से इसमें बॉयल आ जाएगा और इस तरह से थोड़ा सा टेक्सचर गाढ़ा गाढ़ा सा होगा, स्पेशला में आपका थोड़ा सा एक थिक सा बैटर लगने लगेगा, तो आप गैस को बंद कर दीजिएगा। बंद करने के बाद इसे पूरी तरह से ठंडा कर लीजिएगा। उसके बाद इसे आप फ्रिज में रख दीजिएगा, क्योंकि इसे फ्रिज में रख करके हमें जमाना है। आगे की प्रोसेसिंग उसके बाद ही होगी।
आप चलाते रहेंगे तो इसमें कोई भी गांठ नहीं पड़ेगी। अब इसमें अच्छी सी बॉइलिंग आ गई है, अब हम गैस को बंद कर देंगे। ठंडा करके ये देखिए मैंने इसे जमा भी लिया था और जमाने के बाद इस तरह से चक्कू से थोड़ा सा इसके अच्छे से कुरस देंगे ताकि जब हम इसे बीट करेंगे ना तब बीटर चलाने में आसान हो। चक्कू या चम्मच या चमचा जो भी हो उससे एक बार अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए पूरी तरह से, फिर बीटर की सहायता से इसे चलाएं। बीटर से चलाने के बाद मैंने ये ट्रोपोलाइट का क्रीम लिया है। एक कप हम क्रीम ले लेंगे। आधा लीटर अगर आप दूध लेते हैं तो आधा लीटर दूध के हिसाब से एक कप क्रीम लगेगा। आप उस तरफ से अगर बढ़ाते हैं, आधा लीटर से एक लीटर दूध लेते हैं तो आप दो कप क्रीम ले लेंगे। इसे बीट कर लेंगे। इसे सेमी फॉर्म में बीट करेंगे, बहुत ही मतलब थिक वाला नहीं लेंगे। थोड़ा सा फुलावटपन आ जाएगा हमारे जब क्रीम में, बस उसी स्टेज तक ही हम इसे बीट करेंगे। फिर दोनों मिश्रण को हम एक साथ मिला देंगे। मिलाने के बाद इसे एक बार हम और बीट कर लेंगे अच्छे से, ताकि दोनों मिश्रण अच्छे से मिक्स हो जाए। अब ये हमारा बेस बन करके तैयार है। इस बेस से आप कितनी भी आइसक्रीम बनाएं आपकी मर्जी। अभी हम इसमें दो फ्लेवर की आइसक्रीम बना रहे हैं। एक हम पान फ्लेवर बनाएंगे, दूसरी बनाएंगे बटर स्कॉच। इस तरह से कोई भी आप एयर टाइट कंटेनर ले ले जिसमें आप बेस डाल दीजिए। बेस चाहे आप डायरेक्ट कंटेनर में डाल के तब फ्लेवर ऐड करिए या तो किसी बाउल में कर लीजिए। और ये मैंने बटर स्कॉच क्रंच बनाया था, इसकी वीडियो आगे मैं आपको दिखाती हूँ कैसे बना बन के तैयार हुआ है। घर में ही बहुत जल्दी और बहुत ही टेस्टी क्रंच बन के तैयार हो जाता है। क्रंच बनाने के लिए मैंने एक चौथाई कप चीनी ले लिया है, साथ में दस से पंद्रह काजू ले लिए हैं। पहले चीनी को इस तरह से पैन में फैला देंगे, गैस को ऑन कर देंगे। अभी हम इसमें कुछ भी नहीं चलाएंगे इससे, और ना ही इसमें एक भी पानी की बूंद डालेंगे, ना ना ही दूध डालेंगे। और इधर हमने अपने काजू को अच्छे से इस तरह से क्रश कर लिया है। आप चाहे तो मोटे मोटे टुकड़ों में काट भी सकते हैं या इस तरह से मामबस्ता में थोड़े से कूट भी सकते हैं। और ये देखिए चीनी जब हमारी हल्की सी गीली दिखने लगी, थोड़ा थोड़ा सा पानी सा दिखने लगा, तब हम इसे चलाना शुरू करेंगे।
अब इसे कंटिन्यू चलाएँगे जब तक कि एकदम लिक्विड फॉर्म में ना हो जाए। और जब हल्का सा ही ब्राउनिश कलर सब आने लगेगा, सारे जो चीनी के आपके हैं एकदम से मेल्ट हो जाएँगे, तब आप गैस को बंद कर दीजिए, क्योंकि ज़्यादा पकेंगे, ज़्यादा ब्राउन होंगे तो उसमें कड़वापन आ जाएगा। और जो काजू हमने क्रश करके रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। बस इसे किसी भी थाली में फैला देंगे। कोई ज़रूरी नहीं है थाली को ग्रीस कर, ग्रीस करने की तेल है घी से, डायरेक्ट आप फैला दीजिए, आराम से निकल जाएगा। बस इसे ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। अब ये देखिए जो हमारे दोनों बेस थे, बेस के लिए सबसे पहले हम पान फ्लेवर बनाएँगे। पान फ्लेवर के लिए मैंने पान एसेंस भी लिया है और साथ में पान की पत्तियों को भी कतर लिया है। मीठी वाली सौंफ भी ली है। पहले हम इसमें डाल, डाल देंगे आधी टीस्पून के बराबर पान फ्लेवर जो एसेंस है, साथ में डाल देंगे पान वाले जो हमने कटिंग करके रखी थी पत्तियों के, वो डाल देंगे। दो ड्रॉप ग्रीन कलर डाल देंगे और तो ऊपर से डाल देंगे इसमें सौंफ। अब हम पत्तियों से करेंगे गार्निश। और यकीन मानिए ये आइसक्रीम इतनी टेस्टी बन करके तैयार हुई है, एक बार आप बना के देखिए, खाइए। और ऊपर से टूटी फ्रूटी से कर देंगे डेकोरेट। आपका जो भी मन हो, आप पान फ्लेवर में जो भी आप पान खाने में खाना इस्तेमाल खाने में इस्तेमाल करते हैं वो ऐड कर लीजिएगा। और ये देखिए हमारे जो हमने बनाया था बटर स्कॉच क्रंच वो भी सूख गया है, इसे भी हल्के सा कूट लेंगे हम। अब जो बेस है उसमें बटर स्कॉच पहले हम एसेंस डाल देंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा येलो फूड कलर डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्रंच को डालेंगे, क्रंच को भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। बटर स्कॉच एसेंस डाल देंगे और ऊपर से थोड़ा सा क्रंच डाल के डेकोरेट कर लेंगे और इसे फ्रीज कर देंगे। अब आप चाहे पूरी रा, रात कर लीजिए या तो आप दिन में आठ से नौ घंटे के लिए कर दीजिए, क्योंकि इतनी गर्मी पड़ रही है, जमने में भी टाइम लगता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और साथ में मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी आइसक्रीम की रेसिपी। और ये देखिए पूरी रात रखने के बाद मेरी आइसक्रीम कितनी अच्छे से जम के तैयार है। इसका टेक्सचर देखिए कितना स्मूथ है और यकीन मानिए खाने में भी ये उतनी ही टेस्टी है। ये तो आप तब यकीन करेंगे जब आप बनाएँगे और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएँगे।
बटर स्कॉच भी सेम ही टेक्सचर के साथ बनके तैयार हुई है। ये देखिए, कहीं भी आइस क्रिस्टल नहीं है, बहुत ही स्मूथ बन करके तैयार है। आपको और आगे वीडियो में कौन-कौन सी रेसिपीज़ की वीडियो देखनी है मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और बटर स्कॉच क्रंच के साथ करेंगे डेकोरेट और एंजॉय करेंगे दोनों आइसक्रीम को। जल्दी मिल, जल्दी मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।